तो दोस्तों शुरुआत करते हैं अब Will Eternal episode 42 की। शाह वोशन मिडिल पीक पे पहुंच जाता है। जैसे वो वहां पर पहुंचता है तो फिर वो देखता है कि वहां पर सोनचे खड़ा होता है। सोनचे मिडिल पीक के बैरियर को ओपन करता है, फिर इसके बाद वो शाह वोशन को अपने साथ लेकर जा रहा होता है मिडिल पीक के अंदर। अंदर जाते ही शाह वोशन को hall of son of blood दिखता है तो फिर उसे देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो रहा होता है। सोनचे बड़े ही रूडली तरीके से बिहेव कर रहा होता है शाह वोशन से और बोल रहा होता है कि मुझे नहीं पता है कि तुमने फाउंडेशन कैसे बिल्ड करी है, बट तुम सिर्फ मेरे लिए एक लूज़र हो जो कि होली लैंड से बच के आए हो। शाह वोशन धीरे से बोल रहा होता है कि इसे क्या हो गया, और वैसे भी ये खुद ही लूज़र है जब मैंने इसे पीटा था बुरी तरीके से होली लैंड में। तभी सोनचे पीछे मुड़कर देख रहा होता है और पूछ रहा होता है कि तुम क्या बोल रहे हो। शाह वोशन बोलता है कि मैं कुछ भी नहीं बोल रहा, बस मैं ये सोच रहा था कि ये जगह बहुत ही अच्छी है फाउंडेशन बिल्ड करने के लिए, और वैसे ही मुझे लगता है कि तुम्हारी आंट ने मेरी सिंसियरिटी देखी, इस वजह से वो चाहती हैं कि मैं उन्हें सर्व करूं। इसके बाद वो दोनों मिडिल पीक के हॉल में पहुंच जाते हैं तो फिर वहां पर सोंग जुआन बैठी होती है। सोनची अपनी रिस्पेक्ट पे करता है, बट शाह वोशन कुछ भी नहीं कर रहा होता क्योंकि वो सोंग जुआन को देखकर बहुत ही ज़्यादा ब्लश कर रहा होता है। फिर सोनची शाह वोशन को डांटने लग जाता है और बोल रहा होता है कि तुम्हें भी रिस्पेक्ट पे करनी चाहिए। फिर शाह वोशन भी अपनी रिस्पेक्ट पे करता है और वो सोंग जुआन को सिस्टर सोंग बोल रहा होता है। सोनचे पूछ रहा होता है कि तुम मेरी आंट को सिस्टर क्यों बोल रहे हो। फिर शाह वोशन बोल रहा होता है कि मैं अपनी रिस्पेक्ट पे कर रहा हूँ और क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा लॉयल हूँ तुम्हारी आंट के लिए। तभी सोनचे शाह वोशन पर अटैक करने जा रहा होता है, बट सोंग जुआन उसे रोक लेती है और सोनचे को वहाँ से जाने के लिए बोलती है। सोनचे के जाने के बाद सोंग जुआन बोल रही होती है शाह वोशन से, मुझे नहीं पता कि तुम मुझमें क्या एडमायर करते हो, और तभी वो शाह वोशन के बिल्कुल करीब आ जाती है। शाह वोशन एक चेयर पे गिर जाता है तो फिर सोंग जुआन उसके और करीब चली जाती है। शाह वोशन बोल रहा होता है कि मैंने तुम्हारी जैसे ब्यूटीफुल और चार्मिंग पर्सन आज तक नहीं देखी है। ये बोलते वक्त शाह वोशन उसकी तरफ नहीं देख रहा होता। फिर सोंग जुआन बोल रही होती है कि जब से शिव में यहाँ पर आई है, जितने भी लोग मेरे अंडर में काम करते थे ज़्यादातर ने मुझे बिट्रे कर दिया है, बट तुम मेरी पर्सनल चॉइस हो और मैं तुम में ट्रस्ट करती हूँ। शाह वोशन बोल रहा होता है कि मैं हमेशा ही आपके ऑर्डर्स को फॉलो करूँगा और आपको कभी भी बिट्रे नहीं करूँगा। सोंग जुआन बोल रही होती है कि अगर तुम मेरे पर्सन बनना चाहते हो तो फिर तुम्हें वीक नहीं होना चाहिए। और फिर एक स्क्रॉल निकालती है और वो स्क्रॉल होता है ब्लड रियलम सीक्रेट टेक्निक का। फिर वो स्क्रॉल शाह वोशन को देती है और उससे बोल रही होती है कि तुम ये बात याद रखना जो कि आज तुमने बोली है मेरे लिए। स्क्रॉल लेने के बाद शाह वोशन वहाँ से जाता है। बाहर पहुंचकर वो सन ऑफ ब्लड हॉल की तरफ देख रहा होता है। रात होते ही शाह वोशन अपने कपड़े चेंज करता है और वो ब्लड हॉल में जा रहा होता है। तो फिर उसके साथ में येजांग भी होता है। येजांग उसे रोक रहा होता है और बोल रहा होता है कि मैं यहाँ पर नहीं जाना चाहता हूँ। मैंने यहाँ पर कई सारे रूमर सुने हैं कि यहाँ पर रात को कई सारे स्पिरिट्स घूमती हैं। शाह वोशन बोल रहा होता है कि मुझे कोई भी डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने हेवनली फाउंडेशन बिल्ड कर ली है। फिर शाह वोशन ये जांग को अपने बैग में भेज देता है और जैसे ही वो ब्लड हॉल में एंटर करता है तभी वहाँ पर कोई डिसिपल आता है और उस पर अटैक करना स्टार्ट कर देता है। शाह वोशन डिसिपल को देख के बोल रहा होता है कि शायद ये भी यहाँ पर इमॉर्टल ऑब्जेक्ट के लिए आया है। वो दोनों फाइट करना स्टार्ट कर देते हैं, बट फाइट के दौरान वहाँ पर एक पॉट रखा होता है और वो नीचे गिरने वाला होता है। तो फिर शाह वोशन उसे गिरने से बचा लेता है और उसकी हेल्प भी वो डिसिपल भी करता है। शाह वोशन समझ जाता है कि ये डिसिपल भी चाहता है कि यहाँ पर गार्ड ना आए।
फिर वो पॉट को खड़ा करते हैं। फिर शाओ देखता है कि वहाँ पर कई और भी पॉट रखे होते हैं छोटे छोटे और उन्हें फेंकना स्टार्ट कर देता है उस डिसिपल पे। वो डिसिपल सारे पॉट्स को कैच कर लेता है और थोड़ी देर के लिए वहीं पर रुक जाता है। बट कुछ ही देर बाद वो पॉट को दोबारा अपनी जगह पर रख देता है और दोबारा शाओ से लड़ना स्टार्ट कर देता है। शाओ अपनी पावर का यूज़ नहीं कर पा रहा होता, क्योंकि अगर वो ऐसा करेगा तो फिर डिसिपल पता चल जाएगा कि वो लिंगशी सेक्ट से बिलोंग करता है। वो डिसिपल शाओ का हाथ पकड़ता है और उसे मोड़ देता है। फिर वो शाओ को डोर की तरफ लेकर जाता है। शाओ को समझ नहीं आ रहा होता वो क्या करे, तभी वो पीछे मुड़ता है और उस डिसिपल को चारों ओर से जकड़ लेता है। और फिर तभी शाओ को पता चलता है कि वो डिसिपल असल में मेल नहीं बल्कि फीमेल है। इस वजह से गुस्सा आकर डिसिपल उस पर अटैक करना स्टार्ट कर देती है, तो फिर शाओ वचन भी इसके शोल्डर पर काट लेता है। फिर इसके बाद वहाँ से वो डिसिपल चली जाती है। ये सब शोर सुनते हुए वहाँ पर गार्ड्स भी पहुँच जाते हैं, तो फिर शाओ वचन गार्ड्स को देखते हुए वहाँ से भाग जाता है। शाओ वचन हॉल की रूफ पर बैठा होता है और वो अपनी तोंगतान आइस का यूज़ करता है। वो उस डिसिपल को ढूंढने में कामयाब हो जाता है, बट वहाँ पर कोई आ जाता है और वो उसकी आइस का जो बैरियर होता है उसे ब्रेक कर देता है। शाओ वचन गुस्से में बोल रहा होता है कि ये डिसिपल कौन है जिसने कि मेरी आइस को भी ब्रेक कर दिया, तो फिर मुझे जल्द से जल्द ट्रेन करना होगा ब्लड रियलाम। वो डिसिपल अपने घर में पहुँच गई होती है और वो डिसिपल असल में होती है शिव में। तभी शिव में से मिलने के लिए वहाँ पर कोई आता है और उसका चेहरा नहीं दिख रहा होता। फिर वो शिव में से बोल रहा होता है कि मैंने सेंस करा कि तुम्हें कोई ट्रैक कर रहा है अपनी आइज़ से, तो फिर मैं किसी तरीके से उस बैरियर को तोड़ने में कामयाब रही, क्योंकि इस बार का जो तुम्हारा टास्क है वो बहुत ज़्यादा हैवी है, तो फिर तुम्हें अपनी आइडेंटिटी को प्रोटेक्ट करके रखना होगा। फिर शिव को याद आ रहा होता है कि जब वो फॉरेस्ट में शाओ से फाइट कर रही होती है तो फिर वहाँ पर कई सारे मैजिकल प्लांट्स ने उन्हें जकड़ लिया होता है।
है।
वहाँ पर एक लेडी आती है और वो शिव के फोरहेड पर अपनी फिंगर रखती है और उसके बाद जो शिव की आइज़ होती हैं वो चेंज हो जाती हैं और उसके बाद उसके शोल्डर के नीचे एक मार्क भी आ जाता है। जो लेडी शिव से मिलने के लिए आई होती है वो उसे एक बॉटल देती है, बोल रही होती है कि इसमें एक पिल है जो कि तुम्हारी ब्लड रिलम किलिंग प्रैक्टिस को एक्सेलरेट कर देगी। फिर वो उसके करीब जाकर उसके कान में कुछ बोलती है और वो सुनते ही शिव में थोड़ी सी परेशान हो जाती है। कुछ दिन बीतने के बाद शाओ वचन अपनी कल्टीवेशन में ब्रेक थ्रू कर लेता है, तो फिर ये बात सोंग जुआन को पता चल जाती है। वहाँ पर सोनचे भी होता है, वो सोंग जुआन से बोल रहा होता है कि आप इतना ट्रस्ट क्यों करती हो ये जांग पे, और वो वैसा पर्सन नहीं जैसा आप सोचती हो, वो अपनी लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा ग्रेडी है और मौत से बहुत ज़्यादा डरता है। सोनचे बोल रही होती है मुझे पता है कि कौन से पर्सन को अच्छे से काबू में लाया जा सकता है, पहले वो जो कि पैसों के लिए लालची हो और दूसरे वो जो कि लस्ट के लिए लालची हो। और जब मैं सन ऑफ ब्लड बन जाऊंगी तो फिर मैं सारी चीज़ें चेंज कर दूंगी यहाँ पर जो भी है।
है।
वो वचन कल्टीवेट कर रहा होता है तभी अचानक से वो बेहोश जाता है और जब उसे होश आता है तो फिर वो दूसरी डायमेंशन में होता है। तभी उसके सामने कोई आदमी आता है और वो शाओ बच्चन की बॉडी और उसकी सोल को अलग कर देता है और दोबारा उन्हें एक कर देता है। वो आदमी बोल रहा होता है तुम्हें ध्यान रखना है कि तुम्हें ब्लड टेस्ट में पार्टिसिपेट करना है और वहीं पर तुम्हें सारे क्वेश्चन के जवाब मिलेंगे तुम्हारे। फिर वो शाओ बच्चन को कुछ पिल्स देकर बोल रहा होता है कि तुम इनकी वजह से इंटरमीडिएट स्टेज में पहुंच जाओगे। इसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। फिर शाओ बच्चन को याद आ रहा होता है कि ये जांग ने उसे बताया होता है कि उससे भी मिलने के लिए कोई आदमी आया होता है और उसने ये मार्क्स दिया होता है उसे। शाओ बच्चन बोल रहा होता है कि इस मिस्टीरियस पर्सन को शायद मेरी आंटी के बारे में पता है और फिर भी इसने मुझे कुछ भी नहीं किया, इसका मतलब कि इसे इमॉर्टल ऑब्जेक्ट चाहिए।